फ्री मैं भी ना लें किसी से घर की ये पांच चीजें जीवन भर पच्ताओगे नम्मर एक कभी भी किसी से मुप्त में रुमाल नहीं लेनी चाहिए इससे आपस में कलह की भावना बढ़ती है नंबर दो, कभी भी किसी से मुप्त में सुई नहीं लेनी चाहिए इससे घर परिवार में परिशानियां और शमस्याओं के साथ साथ कलह कलेस और दरिदरता आजाती है नंबर तीन, जौतिस सास्थर के अनुसार किसी से मुप्त में नमक लेने से घर की आर्थिक इस्तिती खराप होने लगती है नमबर चार, सरसों का तेल कभी भी बिना पैसों का नहीं लेनी चाहिए इससे आपके जीवन में परिशानिया और समस्याएं बढ़ने लगती है नमबर पांच, माचिस को अगनी का पतिनिदित्व माना जाता है इसलिए माचिस तभी भी किसी से फ्री में नहीं लेनी चाहिए इससे घर में औसांती बनी रहती है तो दोस्तों यह थी आज की जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, कमेंट और सेयर जरूर करें और चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं अपले विडियो में तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब हो